Hey guys, welcome to our channel. If you like the video, so please like and share and don't forget to subscribe to our channel and comment down all of your questions and suggestions. Thank you.
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Parichay में। दोस्तों, कई बार कुछ ऐसी घटनाएँ होती हैं जिनको सुनकर हम यह सोचने पर मजबूर हो जाते हैं कि क्या अभी भी हम एक आधुनिक युग में रह रहे हैं या नहीं। अक्सर मैं ऐसे Videos बनाता हूं जिसमें कि मैं कुछ ऐसी बातों के बारे में आपको बताता हूं जो कि शायद आज के वक्त आप लोग सोच भी ना सकें। जब दुनिया इतनी ज़्यादा आपस में जुड़ी हुई नहीं थी, कम्युनिकेशन इतना अच्छा नहीं था और आदमी को एक से दूसरी जगह पर पहुंचने में बहुत वक्त लग जाता था। उस वक्त इंटरनेट भी नहीं था और खबरों का एक जगह से दूसरी जगह पर पहुंचना भी इतना आसान नहीं था। तो ऐसे में कुछ लोग शायद ऐसी घटनाओं को अंजाम देते वक्त ये नहीं सोचते थे कि उनको बाद में चलकर इसके परिणाम भुगतने पड़ेंगे। लेकिन आज के आधुनिक युग में जहां इंटरनेट की एक्सेस हर किसी के पास है, कोई भी व्यक्ति अपने स्मार्टफोन से ऐसी किसी भी न्यूज़ को कवर कर सकता है और यही नहीं, वो इस न्यूज़ को पूरी दुनिया में फैला भी सकता है। आजकल ये सोचना कि कोई घटना दुनिया की नज़रों से छिप जाएगी, ऐसा सोचना मूर्खता ही होगी। लेकिन फिर भी कुछ संगठन ऐसे हैं जो किसी भी चीज़ की परवाह नहीं करते और ऐसी घटनाओं को आए दिन धर्म के नाम पर अंजाम देते रहते हैं। तो दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूं 14 अप्रैल 2004 की रात को Nigeria के Borno राज्य के Chibok शहर के सरकारी गर्ल्स सेकेंडरी स्कूल से Islamic आतंकवादी समूह Boko Haram द्वारा दो सौ छिहत्तर लड़कियों के अपहरण के बारे में। Boko Haram जो कि एक Islamic Jehadi संगठन है और धर्म के नाम पर अक्सर लोगों को हानि पहुंचाता रहता है। इसी संगठन ने 14 April 2014 यानी कि आज ही के दिन Nigeria में दो सौ छिहत्तर लड़कियों का अपहरण कर लिया था। 16 से 18 साल की ये लड़कियां ईसाई समुदाय से थीं और इस घटना से पहले सुरक्षा की बिगड़ती स्थिति के कारण स्कूल को चार सप्ताह के लिए बंद कर दिया गया था। लेकिन क्योंकि उनकी अंतिम परीक्षा होनी थी, इसलिए लड़कियां वो परीक्षा देने के लिए वहां आई थीं। इस घटना के तुरंत बाद सत्तावन स्कूली लड़कियां ट्रक से कूदकर भाग निकली थीं और कुछ लड़कियों को बाद में अलग-अलग समय पर Nigeria की जो सिक्योरिटी फोर्सेज हैं उनके द्वारा बचाया भी गया। 14 April 2021 तक भी, यानी कि अपहरण के सात साल बाद तक भी 100 से ज्यादा लड़कियां अभी भी लापता हैं। इनमें से कुछ लड़कियों ने अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार सम्मेलनों में उपस्थित होकर अपने उस अपहरण की घटना का वर्णन किया है। Boko Haram ने इन लड़कियों को कैदियों को छुड़ाने के लिए मोहरों की तरह इस्तेमाल किया। कुछ लड़कियों को जेल में उनके कुछ कमांडरों के बदले रिहा करने की पेशकश भी की गई। हालांकि 2014 में हुई इस घटना में अपहरण की गई लड़कियां इस Islamic आतंकवादी समूह Boko Haram द्वारा अगवा किए गए लोगों के कुल संख्या का एक बहुत ही छोटा हिस्सा है। एमनेस्टी इंटरनेशनल ने 2015 में अनुमान लगाया था कि 2014 से Islamic आतंकवादी समूह द्वारा कम से कम 2000 महिलाओं और लड़कियों का अपहरण किया गया था, जिसमें से कई को Human Trafficking में झोंक दिया गया और कुछ महिलाओं को सेक्स स्लेव्स की तरह यूज किया गया। दोस्तों, इससे पहले कि मैं आगे बढ़ूं, मैं आपको बताना चाहता हूं इस Boko Haram संगठन के बारे में कि आखिर ये Boko Haram है क्या।
असल में बोको हराम नाइजीरिया का वो बुजदिल और खौफनाक आतंकी संगठन है जिसने नाइजीरिया से लेकर आसपास के कई देशों में मजहब के नाम पर कोहराम मचा रखा है। बात बात पर बेगुनाहों को अगवा करना, मजहब के नाम पर उन्हें दर्दनाक मौत देना इनका बहुत पुराना शौक है। कुछ इसी तरह से स्कूलों के बच्चों को अगवा कर वो बस यही बताना चाहते हैं कि इस्लाम में पश्चिमी शिक्षा पूरी तरह से हराम है। असल में बोको हराम का पूरा नाम जमात हलहस सुन्ना लिद दावा वल जिहाद, जिसका अर्थ है पैगंबर की शिक्षाओं और जिहाद के प्रसार के लिए प्रतिबद्ध लोग। लेकिन नाइजीरिया के उत्तर पूर्वी शहर मैदुगुरी में इसे बोको हराम कहा जाता है और बोको हराम का सीधा सा मतलब है पश्चिमी शिक्षा हराम है। इस आतंकी संगठन ने Africa के सबसे घनी आबादी वाले शहर नाइजीरिया में बम धमाकों, हत्याओं और अपहरणों से कोहराम मचाया हुआ है और ये यहाँ की सरकार को उखाड़कर Islamic स्टेट की हुकूमत कायम करना चाहते हैं। ऐसा भी कहा जाता है कि बोको हराम के समर्थक कुरान की शब्दावली से प्रभावित हैं कि जो भी Allah की कही बातों पर अमल नहीं करता वो पापी है। बोको हराम इस्लाम के उस संस्करण को प्रचालित करता है जिसमें मुसलमानों को पश्चिमी समाज से संबंध रखने वाली किसी भी राजनीतिक या सामाजिक गतिविधि में भाग लेने से वर्जित किया जाता है। इसमें चुनाव के दौरान मतदान में शामिल होना, टी शर्ट, पैंट पहनना और धर्मनिरपेक्ष शिक्षा लेना भी शामिल है। नाइजीरिया में मुस्लिम राष्ट्रपति होने के बावजूद बोको हराम उसे एक ऐसा देश मानते हैं जिसे Allah में विश्वास न रखने वाले लोग चला रहे हैं। उत्तर पूर्वी शहर मैडुगुरी में इस संगठन का मुख्यालय था। जब 1903 में उत्तरी नाइजीरिया, निजेर और दक्षिणी कैमरून के इलाके ब्रिटेन के नियंत्रण में चले गए, तब से वहां मुस्लिम आबादी वाले इलाकों में पश्चिमी शिक्षा का विरोध होना शुरू हो गया। कई मुस्लिम परिवार अब भी अपने बच्चों को सरकार के उन स्कूलों में नहीं भेजना चाहते जहां पर पश्चिमी शिक्षा दी जाती है। यह समस्या इसलिए भी बढ़ी क्योंकि वहां के पढ़े लिखे और पैसे वाले लोग भी शिक्षा को प्राथमिकता नहीं देते हैं। इसी पृष्ठभूमि में मुस्लिम धर्मगुरु मोहम्मद यूसुफ ने 2002 में बोको हराम का गठन किया। उसने एक धार्मिक कॉम्प्लेक्स बनाया जिसमें एक मस्जिद और इस्लामी स्कूल भी बनाया गया। नाइजीरिया के कई गरीब मुस्लिम परिवारों के साथ पड़ोसी देशों के बच्चों ने भी इस स्कूलों में दाखिला लिया। लेकिन बोको हराम को केवल बच्चों को शिक्षा देने में ही दिलचस्पी नहीं थी। उनका राजनीतिक मकसद एक Islamic देश का गठन करना था और ये स्कूल जिहादियों को भर्ती करने का एक जरिया बन गए। साल 2009 में बोको हराम ने माइडुगुरी स्थित पुलिस स्टेशनों और सरकारी इमारतों पर कई हमले किए। इसका नतीजा यह हुआ कि माइडुगुरी की सड़कों पर गोलाबारी हुई, बोको हराम के सैकड़ों की संख्या में समर्थक मारे गए और हजारों की संख्या में शहर छोड़कर भाग गए। नाइजीरिया के सुरक्षा बलों ने संगठन के मुख्यालय पर कब्जा कर लिया, लड़ाकुओं को पकड़ा और यूसुफ को मार दिया। मोहम्मद यूसुफ के शव को सरकारी टेलीविजन पर दिखाया गया और सुरक्षा बलों ने घोषणा की कि उन्होंने बोको हराम का खात्मा कर दिया है। लेकिन ये संगठन नए नेता के नेतृत्व में एक बार फिर से संगठित हुआ और इसने माइडुगुरी स्थित एक जेल पर हमला किया और सैकड़ों की संख्या में संगठन का समर्थन करने वाले लोगों को आज़ाद करवाया। बोको हराम का ट्रेडमार्क रहा है कि ये संगठन हमलों के दौरान मोटरसाइकिलों पर सवार बंदूकधारियों का इस्तेमाल करता है। पुलिस, राजनेता और जो भी उनके संगठन की आलोचना करता है, उसे मार दिया जाता है। इसमें अन्य मुस्लिम परंपरा का पालन करने वाले धर्मगुरु और ईसाई उपदेशक भी शामिल हैं। इसमें साल 2011 में क्रिसमस के दिन राजधानी आबूजा में चर्च में हुआ धमाका, साल 2010 में नववर्ष की पूर्व संध्या पर सैन्य बैरक पर हमला और राष्ट्रपति गुडलक जोनाथन के लिए किए गए स्वागत समारोह के दौरान भी कई धमाके किए गए। नवंबर 2011 में जारी की गई अमेरिकी कांग्रेस की एक रिपोर्ट के बाद इन हमलों की चर्चा वैश्विक स्तर पर होने लगी। इस रिपोर्ट में बोको हराम को अमेरिका और उसके हितों के लिए उभरता हुआ खतरा बताया गया। इस रिपोर्ट में कहा गया था कि बोको हराम चरमपंथी संगठन अल कायदा के साथ संबंध जोड़ने की कोशिश कर रहा है। हालाँकि संगठन ने इस बात को खारिज कर दिया। तो दोस्तों, यह तो था एक बैकग्राउंड बोको हराम के बारे में, जिसमें कि मैंने आपको बोको हराम के बारे में बहुत कुछ बताने की कोशिश की। तो चलिए दोस्तों, अब मैं आपको वापस लेकर चलता हूँ 14 अप्रैल 2014 की उस रात में, जब इस Islamic Jehadi आतंकवादी समूह बोको हराम के सदस्यों ने Nigeria के बहुसंख्यक ईसाई गाँव चिबोक में सरकारी गर्ल्स सेकेंडरी स्कूल पर हमला किया। छापे से कुछ घंटे पहले चिबोक के निवासियों को पड़ोसी गाँव से आने वाले हमले की चेतावनी देने वाले फोन आए थे, जिन्होंने शहर की दिशा में सशस्त्र विद्रोहियों के काफिले को जाते हुए देखा था। अपहरणकर्ताओं ने स्कूल में घुसकर नाइजीरियाई सशस्त्र बलों के सैनिक होने का नाटक किया और उन्होंने सेना की जैसी वर्दी भी पहनी हुई थी। और इस छापेमारी के दौरान एक सैनिक और एक पुलिस अधिकारी की भी मौत हो गई थी। यह हमला लगभग पाँच घंटे तक चला। इस दौरान इन आतंकवादियों ने चिबोक में कई घरों को भी जलाकर राख कर दिया था। हालाँकि यह हमला एक सुनियोजित हमला तो लगता है, लेकिन फिर भी ये आतंकवादी बहुत ज़्यादा निश्चित नहीं थे कि लड़कियों के साथ आखिर करना क्या है। उन्होंने लड़कियों से कहा कि बाहर निकलो और उनके साथ चलो। कुछ लड़कियों को वाहन में लाद दिया गया और बाकी लड़कियों को कई मील पैदल चलना पड़ा, जब तक कि कोई और ट्रक या वाहन उन्हें लेने वापस नहीं आए। यहाँ से उन लड़कियों को अलग अलग बोको हराम कैंप्स में ले जाया गया। इन लड़कियों में से सत्तावन लड़कियाँ उन ट्रकों से कूदकर भागने में सफल रही जिनमें उन्हें ले जाया जा रहा था। हमले के तुरंत बाद स्थानीय नागरिकों और उनके माता-पिताओं ने कुछ अपहृत लड़कियों का पता लगाने के लिए और उन्हें छुड़ाने के प्रयास में सांबिसा के जंगलों की तलाशी ली, लेकिन वो किसी भी लड़की को खोजने में असफल रहे। दोस्तों, आपको एक बात और बता दूँ कि इन अपहृत लड़कियों में से अधिकांश जो कि क्रिश्चियंस थीं, उन्हें इस्लाम में कन्वर्ट करने के लिए मजबूर किया गया था। लड़कियों को बोको हराम के सदस्यों के साथ शादी करने के लिए भी मजबूर किया गया था। और एक बात आपको बताता हूँ जिसे सुनकर आप चौंक जाएँगे कि इन लड़कियों को मात्र छह डॉलर्स में शादी करने के लिए दूसरे लोगों को बेच दिया गया।
जैसा कि मैंने अपने वीडियो के शुरुआत में भी आपको बताया कि अलग अलग अवसरों पर कुछ लड़कियों को छुड़ाने में सरकार और कुछ लड़कियां अपने आप भागने में कामयाब रहीं। देखिए दोस्तों, इस छोटे से वीडियो में मैं आपको हर उस घटना के बारे में तो नहीं बता सकता, लेकिन जैसा कि मैंने आपको बताया कि अभी भी इस घटना के सात साल या आठ साल होने के बाद भी सौ लड़कियां अभी भी गायब हैं और ऐसा माना जाता है कि उसमें से कुछ लड़कियां या तो मर गई हैं या उनको Human Trafficking में झोंक दिया गया है। हालांकि बोको हराम ने इससे भी बड़ी बड़ी घटनाओं को अंजाम दिया है, लेकिन फिर भी मैंने क्यों इस घटना को कवर करने के बारे में सोचा, इसके बारे में मैं आपको बताता हूं। देखिए दोस्तों, व्यक्ति चाहे किसी भी धर्म से जुड़ा हुआ हो या उसकी धार्मिक सोच कुछ भी हो, लेकिन किसी दूसरे के ऊपर अत्याचार करने की छूट उसको नहीं दी जा सकती। जहां एक और ये अपने समाज को वक्त में पीछे ले जाना चाहते हैं, जिसमें कि वो सोचते हैं कि लड़कियों को पढ़ने लिखने का कोई हक नहीं है और किसी भी तरीके की वेस्टर्न पढ़ाई या कपड़े उन्हें नहीं पहनने चाहिए। वहीं दूसरी ओर उन्हीं वेस्टर्न कंट्रीज द्वारा बनाई हुई गाड़ियों में वो लोग घूमते हैं और उन्हीं वेस्टर्न कंट्रीज द्वारा बनाए हुए हथियारों के दम पर इन लोगों का शोषण करते हैं। अगर वो चाहते हैं कि लोग उनका अनुसरण करें और उनको फॉलो करें, तो सबसे पहले उनको हर उस चीज़ को त्यागना चाहिए जो कि उन्होंने नहीं बल्कि किसी वेस्टर्न कंट्री ने बनाई है। दोस्तों, ऐसा बिल्कुल नहीं हो सकता कि हर आदमी के लिए अलग अलग रूल्स हों। आप अगर स्टोन एज में वापस जाना चाहते हैं तो बिल्कुल जाइए, हमें इससे कोई परेशानी नहीं है, लेकिन आप किसी को इसके लिए मजबूर नहीं कर सकते। यहाँ अगर लड़कियां पढ़ना चाहती हैं तो उन्हें पढ़ने का पूरा अधिकार होना चाहिए, समान शिक्षा का अधिकार होना चाहिए, लेकिन यह किसी का भी हक नहीं बनता उनको यह बताना कि उन्हें क्या करना चाहिए या क्या नहीं। तो दोस्तों, यह था मेरा आज का वीडियो जो कि मैंने बोको हराम के ऊपर बनाया था, जिन्होंने लगभग दो सौ छिहत्तर लड़कियों को 14 April 2014 को अगवा कर लिया था और बाद में उन्होंने इन लड़कियों के ऊपर बहुत अत्याचार किए। उम्मीद करता हूं कि आपको मेरा यह वीडियो पसंद आएगा। अगर आपको मेरा कंटेंट पसंद आ रहा है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं फिर एक नया वीडियो लेकर आप सबसे मिलता हूं। तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you very much.